आज हम बना रहे हैं आम की खट्टी मीठी चट्टी जिसे आम का चुंदा भी कहा जाता है यह रेसिपी बहुत ही सिंपल प्विक और टीस्टी है एक बार ट्राय करिए तो आप मेरे से अग्री करेंगे अगर आपको यह रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और चानल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो चलिए बनाते हैं आम की खट्टी मीठी चट्मी इसके लिए हमें चाहिए एक किलो कच्चे आम साड़े 800 ग्राम गुड एक टीस्पून हल्दी पाउडर दो टीस्पून लाल मिर्ज पाउडर दो टीस्पून काला नमक एक टीस्पून सफेद नमक दो टीस्पून गरम मसाला और दो टीस्पून भुना जीरा पाउडर इसके लिए हम गूदे से भरा हुआ बड़ा आम यूज करेंगे जिसे हम अच्छी तरह से धोके सुखा लेंगे फिर हम आमों के डंठल काटके निकाल लेंगे और उन्हें चील लेंगे छिले हुए आमों को हम कद्दुकस कर लेंगे कद्दुकस करने के लिए हम बड़े होल वाला ग्रेटर का यूज करेंगे बारी होल वाला ग्रेटर का नहीं देखे हमने यहां सारे आमों को कद्दुकस कर लिया है फिर हम गैस पे कड़ाई गरम होने के लिए रख देंगे और उसमें डालेंगे दो से तीन टेबल स्पून घी फिर हम इसमें डालेंगे कद्दुकस के हुए आम और इसको हम 3-4 मिनिट तक मीडियम फ्लेम में चलाते आम को एसे कुप करने से उसके अंदर का एक्स्ट्रा मॉइस्चर निकल जाता है जिससे चट्नी की शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है इसमें हम डालेंगे पीस में क्रश किया हुआ गुड आम को कुप करने का एक और फायदा यह है कि गुड को हम ढख के छोड़ देंगे और तो भी दिख रहा है आपको यह आम का रस है इसमें एक भी ड्रॉप पानी आड़ने किया है अब जो थोड़े बहुत गुड के छोटे से पीसेज रहे गए हैं उनके गुल्ले तक हम इस सिरप को पका लेंगे पिर हम इसमें डालेंगे नमक हल्दी और इसको हम लगातार चल चाशनी अब एकदम खौलने लगी है लेकिन एक तार तक ही हम इसको उबालेंगे उससे जादा थिक नहीं करेंगे ने तो चटनी जब ठंडी हो जाएगी तो वह बहुत ही स्टिफ और हार्ड हो जाएगी चाशनी अब काफी उबल चुकी है अब हम इससे चेक करेंगे चमच से थोड़ी सी चाशनी फिंगर में लेके हम इस तरह से चेक करेंगे देखिए बहुत क्लियरली ये चाशनी एक तार की बन चुकी है अब हम इसमें डालेंगे भुना जीरा पाउडर, गरा मसाला, लाल मिर्च पाउडर और काला नमक इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे जब तक ये चाशनी के संग अच्छी तरह से घुल ना जाए हम गैस बन कर लेंगे और तयार है हमारी आम की चटनी देखे कितना रिच कलर है और इसके ड्रॉप होने से ही पता चल रहा है कि कंसिस्टेंसी और टेक्शर कितना पर्फेक्ट है तो फ्रेंज गर्मिया अब भी भी चल रही है और कच्छे आम मार्केट में अभी भी आ रहे है तो आज ही लाइए आम और बनाइए ये सूपर हेल्दी और सूपर टेस्टी आम की चटनी इसे हम धुले और धूप में सूखे हुए कांच के जार में साल भर से भी जादा रखके खा सकते हैं कुछ बातों का हमें ध्यान रखना होगा जैसे जार में से जब भी भी चटनी निकाले तो सूखी चमत से निकाले अगर चटनी में पानी या मॉइस्टर नहीं जाएगा तो वो सालो साल बढ़िया रहेगा अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चानल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन हिट करना मत भूलिए ताके आपको मेरे सारे लेटिस्ट वीडियो के अपडेट्स आते रहे थैंक्यू फॉर वाचिंग